देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे December 2023 के एग्ज़ाम्स के result के लिए आपको रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरना चाहिए या फिर नहीं। रिवैल्यूएशन से आपको कितना फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट इस बार December 2023 में जिनका result आया है और उनको कम MARKS मिले हैं, तो कितना फ़ायदा आपको रिवैल्यूएशन से हो सकता है। साथ में आज आंसर शीट को भी चेक करेंगे और देखेंगे कि क्या गलतियाँ कई बार जो CHECKING करते वक्त इग्नू जो होता है वो छोड़ देता है, जिसकी वजह से आपके रिवैल्यूएशन में MARKS जो है वो इंक्रीज हो पाते हैं। तो काफ़ी IMPORTANT आज की वीडियो है, आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। रिवैल्यूएशन से रिलेटेड ये नोटिस भी आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है, जिसमें आपकी रिवैल्यूएशन आप कितने टाइम पीरियड तक भर सकते हैं, तो उसमें बदलाव किया गया था, जिसमें अब 40 दिन कर दिया गया है। इसका मतलब ये है कि जिस दिन आपका theory exam का result आया किसी सब्जेक्ट का, उससे 40 दिन के अंदर आपको रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरना होता है। साथ ही अगर आपको अपनी आंसर स्क्रिप्ट की फ़ोटोकॉपी मंगवानी है तो उसका जो टाइमिंग है वो अब 30 दिन कर दिया गया है, यानी कि आपका जिस दिन theory exam का result आया उसके 30 दिन के अंदर आप अपनी आंसर स्क्रिप्ट मंगा सकते हैं और 40 दिन के अंदर उसका रिवैल्यूएशन का फॉर्म आप भर सकते हैं। अब देखते हैं एक बार आंसर शीट को भी कि कहाँ क्या गलती होती है और आपका रिवैल्यूएशन से MARKS इंक्रीज हो पाते हैं या फिर नहीं। कुछ इस तरीके की आपकी आंसर शीट होती है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि रिवैल्यूएशन से MARKS इंक्रीज होते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके MARKS इस बार कम आए हैं, तो उनको रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरना चाहिए, क्योंकि रिवैल्यूएशन में आपके एक बार फिर से आंसर शीट की CHECKING हो जाती है और आपके MARKS एक बार फिर से कैलकुलेट हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपके MARKS जो है वो इंक्रीज हो सकते हैं। 10 MARKS 15 MARKS तक भी आपके रिवैल्यूएशन में MARKS इंक्रीज हो जाते हैं। ये इस तरीके की आपकी आंसर शीट होती है, जिसमें फर्स्ट पेज में तो आप जानते हैं कि आप अपना इनरोलमेंट नंबर, कोर्स कोड वगैरह भरते हैं। उसके बाद ये ब्लैंक पेज होता है। उसके बाद यहाँ पर से आपने आंसर जो है शुरू किए। इसमें जो आप MARKS देख रहे हैं, यहाँ पर 3 लिखा हुआ है, उसका मतलब ये है कि इतने MARKS इस क्वेश्चन पर आपको मिले। आपको क्या करना होता है, एक बार आंसर शीट को जब आपको पीडीएफ फॉर्मेट में वो मिल जाएगी, ये देखना है कि आपको हर सब्जेक्ट, हर क्वेश्चन के सही MARKS मिले या न फिर नहीं। अगर आपने क्वेश्चन का आंसर सही लिखा है तो उसके बाद आपको देखना है कि आपको उसमें कितने MARKS मिले। आपके पास क्वेश्चन पेपर भी होगा तो आप उसे जांच पाएंगे कि 5 नंबर का क्वेश्चन था, मुझे उसमें 5 में से कितने MARKS मिले, मैंने सही किया था तो 5 में से 5 मिले या नहीं, या 5 में से 4 मिले या नहीं। आगे आप देख सकते हैं कि हर क्वेश्चन का जो यहाँ पर वो है आंसर वो लिखा हुआ है। इस क्वेश्चन में अगर हम देखें तो सिर्फ 0 MARKS मिले हुए हैं, तो या तो स्टूडेंट ने ये क्वेश्चन गलत अटेम्प्ट किया होगा या कुछ इसमें गलती की होगी।
तो उसको
ज़ीरो मार्क्स मिले हैं। आप चेक कर सकते हैं
इसी तरीके से कि अगर कोई सब्जेक्ट, कोई क्वेश्चन है जिसमें आपको सिर्फ जीरो मार्क्स मिले हैं तो वो क्वेश्चन आपने सही किया या नहीं। अगर आपने सही किया फिर भी आपको जीरो मार्क्स मिले तो आप रिवैल्यूएशन का फॉर्म भर सकते हैं।
उस मार्क्स जो क्वेश्चन होगा उसमें दोबारा से आपको मार्क्स जो है वो आपके ऐड कर दिए जाएंगे। उसी तरीके से आप आगे देख सकते हैं हर क्वेश्चन के मार्क्स और चेकिंग जो है आपके सामने यहाँ पर आपको नज़र आ रही है। उसके आधार पर आप चेक कर सकते हैं, खुद से जांच सकते हैं
कि मेरी आंसर शीट सही तरीके से चेकिंग उसकी हुई या फिर नहीं, मुझे रिवैल्यूएशन करवाना चाहिए या फिर नहीं।
आपकी जो आंसर
शीट होती है वो आप हंड्रेड रुपीज़ में अपने पास पीडीएफ फॉर्मेट में मंगवा सकते हैं। रिवैल्यूएशन जो होता है वो
सेवन फिफ्टी रुपीज़ पर सब्जेक्ट के हिसाब से होता है। तो इस तरीके से आप अपना रिवैल्यूएशन एक बार चेकिंग कर सकते हैं अपनी खुद की आंसर शीट की कि मुझे रिवैल्यूएशन करना चाहिए या फिर नहीं। अगर आपको यहाँ पर कुछ भी गलती आपकी आंसर शीट में नज़र आती है जो कि आप रिवैल्यूएशन का फॉर्म भर दीजिए, वो ठीक हो जाएगी और आपके मार्क्स चाहे
चेकिंग में हुई है, बीस मार्क्स ही आपके कम आए हो तो वो बीस मार्क्स
भी ऐड कर दिए जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस सब्जेक्ट, इस क्वेश्चन में भी पूरे जीरो मार्क्स आपके किए गए हैं, यानी कि पूरे क्वेश्चन में एक भी मार्क्स जो है वो नहीं दिया गया। आगे इन सबको में भी जीरो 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 मार्क्स दिए गए हैं और आगे स्टूडेंट को फेल कर दिया गया है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपको कितने मार्क्स मिले, आपके कौन से सब्जेक्ट, कौन से क्वेश्चन का आंसर क्या था, सही था या गलत था।
आप इसको देखकर अपनी आंसर स्क्रिप्ट एक बार मंगवा कर उसके बाद अपना रिवैल्यूएशन का फॉर्म भर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि जिस दिन आपका theory exam का result आता है किसी सब्जेक्ट का, उसके चालीस दिन के अंदर आपको उसका रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरना होता है। तो आज की वीडियो में इतना ही।
वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।